और यहाँ पे अगर आपने देखा होगा ना, अभी जो मैंने आपको हाल ही में वीडियो बना के बताया था, हाल ही में जो मैंने आपको लॉजिक बताया था, हाल ही में जो मैंने आपको ट्रेंड बताया था, वो पॉजिटिव बताया था। और बार बार मैंने आपको ये संदेश भी दिए थे, बार बार मैंने ये अलर्ट भी मैंने आपको किया था कि पुट बायर का क्या होगा, वो तो देखिए मार्केट ही जाने, लेकिन मैंने आपको बार बार ये चीज़ें बताई थी कि थोड़ा साइडवेज हो सकता है, क्योंकि देखिए क्या होता है, जब मार्केट को कुछ बड़ा करना होता है, जब मार्केट को कुछ अच्छा करना होता है, जब मार्केट कुछ बड़ा ब्रेकआउट देना चाहता है, तो उस कंडीशन में कई बार मार्केट आपका अच्छा चल चुका होता है तो उसके बाद साइडवेज हो जाता है। जब साइडवेज हो जाता है तो उसके बाद अपॉर्चुनिटी उसको चाहिए। अपॉर्चुनिटी कैसे? जैसे कि आप लोगों को मार्केट के अंदर क्या चाहिए होता है, ब्रेकआउट, ब्रेकडाउन। वैसे भी मार्केट को क्या चाहिए होता है, एक अच्छा न्यूज, एक अच्छा ट्रिगर। जब मार्केट को ये चीज़ें मिलती है जब वो रिएक्ट करता है। अब यहाँ पे देखिए, इस चीज़ को आप समझिए। अगर मैं यहाँ पे बताना चाहूँ तो देखिए यहाँ पे अगर मैं लॉजिक से बात करूँगा अभी, बिल्कुल ध्यान से देखना, ठीक है, और मंडे को कैसे काम करना है वो भी हम इस वीडियो में समझेंगे। अब देखिए इसका जो लो था, इस लो से अगर मैं इसके हाई को ड्रॉ करता हूँ तो कितना दिखाई दे रहा है, सात हज़ार दो सौ चवालीस के समथिंग, यानी पंद्रह परसेंट, ठीक है। अब पंद्रह परसेंट अगर आप देखो तो वहाँ से अगर मैं इसमें करेक्शन देखता हूँ तो करेक्शन हमको कितना दिखाई दे रहा है, करेक्शन की अगर मैं बात करूँ तीन हज़ार सात सौ पचपन के समथिंग का हमको करेक्शन दिखाई दिया, ठीक है। अब इन चीज़ों को अपन हटा देते हैं और यहाँ पर डिफरेंस हमको कितना दिखाई दे रहा है, अब यहाँ पे इसको अपन समझते हैं सबसे पहले, ठीक है। अब नीचे से अगर आप देखोगे तो नीचे से हमको देखें, यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ तो इस वाले लेवल से, ठीक है, हमको कितनी तेज़ी इसमें दिखाई दी, ऑलमोस्ट आपका एक हज़ार चार सौ सत्रह पॉइंटों के समथिंग की हमको यहाँ पे तेज़ी देखने को मिली, ऑलमोस्ट ढाई परसेंट के आसपास की हमको तेज़ी दिखाई दी। अब देखिए यहाँ पे चीज़ों को अपन समझते हैं कि अगर आप इसका जोन देखोगे तो इसमें जोन क्या दिखाई दे रहा है, देखिए ये बड़ा वाला जो कैंडल है, इस बड़े कैंडल से अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए सेलिंग आया, फिर उसके बाद देखिए इन कैंडलों के साथ देखिए इसमें तेज़ी देखने वाली, फिर इसके अंदर सेलिंग आया। अब सेलिंग आने के बाद देखिए यहाँ तक हमारा ये डब्लू पैटर्न कंप्लीट हो चुका था, क्योंकि देखिए ये आपका लोअर जोन, लोअर जोन का ये आपका लो, फिर यहाँ से हमको तेज़ी देखने वाली, इसका क्या हो गया, ये आपका टॉप हो गया। फिर हमको देखिए यहाँ पे क्या सेलिंग देखने वाली, ये डबल बॉटम हो गया, और डबल बॉटम बनने के बाद फिर इसमें देखिए एक अच्छा खासा मूव मिला। और इसमें एक और अच्छी बात हुई थी जो मैंने इस वाले कैंडल को देख के बोला था, ठीक है, ये वाला आपको कैंडल दिखाई दे रहा है, इस कैंडल को देख के मैंने क्या बोला था कि यहाँ पे जो कैंडल दिखाई दे रहा है इसका देखिए यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है कि सबसे पहले नीचे की साइड आपका बिग काफ़ी बड़ा है, और ऊपर की साइड आपका बिग छोटा है, ठीक है। यानी यहाँ पे एक हैमर प्लस डोजी कैंडल हमारा इस जगह बनता हुआ दिखाई दिया। और उसका हाई अगर आप देखोगे तो उसका जो हाई था, अगर देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँ तो ऑलमोस्ट देखिए उसका जो हाई हमको देखने को मिला था वो पचास हज़ार आठ सौ का देखने को मिला था, ठीक है। और आपको याद होगा कि अभी मैंने देखिए जब हाल ही में आपके लिए वीडियो पब्लिश किया, तो देखिए जो हमको हाई दिखाई दिया था उसी समय मैंने आपको अपने यूट्यूब चैनल पे बोला था कि अब यही प्राइस आपका क्या बनेगा, ये सपोर्ट का प्राइस बनेगा, ठीक है, ये आपका सपोर्ट का बनेगा। और अब ये वाला जो प्राइस है अब इसके नीचे अगर जाएगा जब भी हमको सेलिंग देखने को मिलेगी, वरना सेलिंग नहीं देखने को मिलेगी, ठीक है, क्योंकि अब ये सपोर्ट का काम करेगा। और उसके बाद जैसे ही अगर देखिए हम आते हैं इस जगह चार्ट पे, तो यहाँ पे हमको चार्ट पे क्या दिखाई देता है कि बहुत ही समय से, अगर आप बहुत समय से इसके अंदर देखोगे तो एक रेंज बाउंड देखिए यहाँ पे चार्ट हमको दिखाई दिया, ठीक है। इसके टॉप से अगर हम देखते हैं तो टॉप से देखिए हमको क्या दिखाई दे रहा है, रेंज बाउंड, ठीक है। और नीचे अगर बॉटम से देखो तो बॉटम से भी देखिए एक रेंज हमको दिखाई दे रही है, जो कि ऑलमोस्ट दो दिन इसने पूरा रेंज के अंदर काम किया। अब देखिए इसमें होता क्या है कि देखिए नीचे जो बायर है ये तो प्रॉफिटेबल है, इन्होंने पूरा अच्छा प्रॉफिट देखिए बना के रखा है, ठीक है। और साथ ही में इन्होंने प्रॉफिट एक ही चीज़ नहीं किया, प्रॉफिट नहीं बनाया, इन्होंने दूसरा चीज़ भी जो किया, दूसरा जो भी काम किया है वो काम किया है कि यहाँ पे जो सेलर थे, यहाँ पे जो सेलिंग करके गए थे, उन सभी लोगों के देखिए यहाँ तक यानी एसएल खाए हुए हैं, ठीक है, यानी सेलर को भी यहाँ पे ट्रैप किया है। फिर उसके बाद देखिए अब गया जी, अब जाने के बाद देखिए यहाँ पे अगर आप देखो एक डाउन पैटर्न बना, फिर देखिए यहाँ पे अगर आप देखो फिर एक अप बन के फिर आपका ऑलमोस्ट एक डाउन बना, लेकिन लास्ट में जो हमको कैंडल दिखाई दी वो एक पॉजिटिव कैंडल थी। और यहाँ पे अगर आप देखो इस कैंडल का देखिए लो जो कि आपका पचास हज़ार नौ सौ, इसको टच करके ऊपर की साइड देखिए एक अच्छा खासा हमको क्लोजिंग देखने वाला। अब देखिए इसमें क्या हो सकता है, एक तो देखिए हमारा ऊपर की साइड आपका कौन सा प्राइस है, यहाँ पे देखिए फिफ्टी वन थाउजेंड का, ठीक है। अगर ये इसको ऊपर की साइड ब्रेक कर देता है तो फिर आप ये समझ के चलिए ऊपर की साइड फिर आपके एक बड़े बड़े रजिस्टेंस देखने बोलेंगे, या आप इसको टारगेट भी बोल सकते हो फिफ्टी वन थाउजेंड वन हंड्रेड, फिर आपका fifty one thousand two hundred, फिर आपका fifty one thousand three hundred और फिर आपका fifty one thousand four hundred, ठीक है। इतना हमको ऊपर की साइड अब टारगेट देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। और इसके ऊपर भी अगर ये निकलता है तो आपका fifty one thousand आपका 500 के आसपास हम इसमें जा सकते हैं। अब देखिए एक सवाल और आता है, क्या अगर ये गैप के साथ ओपन हो जाता है तो उसमें हम कैसे काम करके चल सकते हैं। तो देखिए गैप के साथ ओपन होने में देखिए यहाँ पे हमको दो तीन चीज़ें यहाँ पे समझना है, ठीक है। जो आपकी साइकोलॉजी के साथ आपकी ट्रेडिंग स्टाइल को भी देखिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा इम्प्रूव करेगा। सबसे पहले क्या कि भाई गैप के साथ ओपन हो रहा है तो यहाँ पे ओपन होने के बाद हमको यहाँ पे क्या कंफर्ट देखने को मिलेगा, यानी हमको ये चीज़ें कैसे पता चलेगी कि हमारा पैसा सेफ है, क्या बड़े लोग पैसा लगा रहे हैं कि नहीं लगा रहे। तो यहाँ पे अगर आप देखो कैश का डेटा, देखिए कैश के डेटा में अगर हम बात करें एफ आई एस का डेटा और डी आई एस का डेटा, ठीक है। यानी अगर आप देखो तो देखिए अभी तक एफ आई एस कर क्या रहे थे, यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे देखिए सेलिंग करते हुए दिखाई दे रहे थे, ठीक है। लेकिन अगर मैं 22 अगस्त की बात करूँ तो 22 अगस्त को देखिए 1370 करोड़ के आसपास की खरीदारी। 23 अगस्त को बात करें तो यहाँ पे देखिए 1944 करोड़ के आसपास की खरीदारी। अगर देखिए मैं डी आई एस की बात करूँ तो यहाँ पे देखिए 22 अगस्त को डी आई एस ने लगातार खरीदारी की है। डी आई एस ने तो देखिए लगातार ही खरीदारी की है, चाहे आपकी गिरावट आए या आपका देखिए मार्केट नीचे जाए, लेकिन डी आई एस तो खरीदारी करते ही हुए दिखाई दे रहा है। और 23 अगस्त को भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, 2890 करोड़ के आसपास की खरीदारी, यानी दो दिन देखिए लगातार हमको यहाँ पे खरीदारी दिखाई दे रही है। साथ ही साथ में देखिए थोड़ा मार्केट ऊपर की से नीचे आपका करेक्ट होते आकर बंद हुआ, लेकिन जो कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पे अगर देखिए मैं जैसे ही देखिए अमेरिकी मार्केट देखता हूँ तो अमेरिकी मार्केट में आपको क्या दिखाई दे रहा है, अमेरिकी मार्केट में अगर आप ग्लोबल मार्केट देखोगे, यहाँ पे देखिए यूएस मार्केट देखोगे तो यूएस मार्केट में अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए डाउ जोन, डाउ जोन में ऑलमोस्ट एक परसेंट की तेज़ी है, ठीक है। एस पी एम 500 में ऑलमोस्ट एक परसेंट की तेज़ी है। और नेक्स्ट की बात करें यानी आई टी जो इंडेक्स है उसमें भी अगर हम बात करें तो डेढ़ परसेंट के आसपास की तेज़ी है, यानी यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, डेढ़ परसेंट के आसपास की यहाँ पे भी तेज़ी दिखाई दे रही है। अगर मैं साथ ही में बात करूँ तो यहाँ पे एशियन मार्केट की बात करते हैं तो एशियन मार्केट में भी अगर हम बात करें तो आधे से पौन परसेंट की तेज़ी आपको एशियन मार्केट में भी देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो ये यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें मैंने आपको बताई। अब देखिए ये हमारा यूट्यूब चैनल है, आप पहले जाके देखिए वीडियो को देखो, मैंने आपको पहले क्या बताया है, पहले मैंने आपको क्या समझाया है, पहले मैंने आपको क्या राय दी थी, उसके बाद डिसाइड करो इस वीडियो पे। अब देखिए यहाँ पे अपन समझते हैं कि अगर ये गैप के साथ ओपन हो जाता है तो यहाँ पे देखिए एक चीज़ पहले आप समझिए कि ये दो चैनल के अंदर काम कर रहा है। एक अगर आप देखो तो यहाँ पे एक चैनल बना हुआ है, दूसरा अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से चैनल बना था, ठीक है। यहाँ पे भी देखिए एक चैनल बना था, इस चैनल ने देखिए इसको ब्रेक किया था जब इसमें देखिए मार्केट में एक सेलिंग देखने वाली थी, लेकिन यहाँ पे देखिए जो ये वाला जो लेवल था इसने पूरा इसको कवर कर दिया था, ठीक है। ऑलमोस्ट इसको क्या है कवर कर दिया था।
क्योंकि यहाँ पे जो आपके देखिए यहाँ पे जो सेलर थे यहाँ पे पूरे बायर प्लस में आए और प्लस में आने के बाद देखिए यहाँ पे अगर आप देखो तो ये वाला जो जोन है ये एक बाइंग वाला जोन था, ठीक है। अब इसमें समझो कि अगर ये गैप के साथ ओपन हो जाता है, ठीक है, अब ऊपर कौन सा प्राइस है, देखिए 51,000 का एक साइकोलॉजी प्राइस है, ठीक है। पहली बात ये समझ में आया, दूसरा ये, ठीक है। अब तीसरी चीज़ें हमको यहाँ पे और क्या दिखाई दे रहा है, तीसरी चीज़ अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए मल्टी टाइम इसको इस ट्रेल लाइन को देखिए यहाँ पे ब्रेक करने की कोशिश कर रहा था, जो कि अभी तक हुआ नहीं। लेकिन अब आपका ऊपर की साइड कौन सा प्राइस आ गया यहाँ पे 51,000 का, तो ये तीसरी चीज़ हमको ये दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे देखिए चौथी आप कंडीशन यहाँ पे समझो कि चौथा क्या दिखाई दे रहा है। चौथा अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिलेगा कि एक बड़ा गैप है, ठीक है, जो अभी तक देखिए मार्केट इस जगह फिल नहीं किया। अब देखिए अगर गैप के साथ भी ओपनिंग हो जाता है मार्केट का या गैप के साथ ओपन हो जाता है तो उसमें देखिए क्या करना है कि ये वाला जो प्राइस है, जैसे कि अगर आप देखिए यहाँ पे आपका ये चौथा नंबर है, ठीक है, ये आपका गैप का है। अब यहाँ पे आप समझो कि एक साइकोलॉजी प्राइस है। अब जैसे कि ये गैप के साथ ओपन हो गया तो गैप के साथ ओपन होने के बाद क्या ये इस जगह देखिए कुछ पैटर्न बना रहा है, जैसे कि देखिए आपका ये पहला कैंडल बना, फिर नीचे की साइड आया, फिर कंसोलेट किया और फिर इस तरीके से ब्रेक किया। यानी जो 9-15 का कैंडल है उसको ब्रेक नहीं होना चाहिए, गैप के साथ ओपन हुआ है, कंसोलेट करना चाहिए तो ऊपर की साइड निकाल देगा। अगर उस 9-15 वाले कैंडल को, जैसे कि आपका 9-15 वाला कैंडल है, ठीक है, 5 मिनट का कैंडल हम देखेंगे, जिसमें हम 5 मिनट का कैंडल देखेंगे। अगर देखिए ऊपर ओपनिंग किया है, ठीक है, नीचे क्लोजिंग करेगा तो हम इसमें सेलिंग करके चल सकते हैं। और वही 9-15 का कैंडल अगर देखिए नीचे ओपनिंग किया, ऊपर क्लोजिंग किया और इसके हाई के ऊपर अगर ये कंसोलेट करके निकलता है तो इसमें हम बाइंग करके चल सकते हैं। या फिर इसी जगह अगर ये कहीं पे ओपन हो गया, इसी जगह कुछ समय बिता रहा है, कुछ करेक्शन देके समय बिता रहा है, फिर अपने हाई को निकाल रहा है, तो उसमें भी हम इसमें बाइंग करके चल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आप समझो कि जब ये गैप के साथ ओपन होगा तो अभी प्राइस क्या है आपका 50,960, ठीक है, राइट। जब ये गैप के साथ ओपन होगा तो 51,000 के ऊपर ओपन हो जाएगा, राइट। अब देखिए जब ये वाला जो प्राइस है ये अभी करंट प्राइस है, ठीक है, और इसके ऊपर जब ओपन होगा तो ये अभी रजिस्टेंस का प्राइस था, लेकिन जब ये इसके ऊपर ओपन हो जाएगा तो ये फिर आपका क्या हो जाएगा, सपोर्ट हो जाएगा, ठीक है, ये सपोर्ट का प्राइस हो जाएगा। तो फिर जब ये इसके नीचे ट्रेड करना चालू करेगा जब भी हमको सेलिंग करना है, उसके पहले नहीं करना है, क्योंकि अभी ये आपका रजिस्टेंस है, इसके ऊपर ओपन हो जाएगा तो आपका ये सपोर्ट हो जाएगा, ठीक है। और फिर इसके नीचे जब ये काम करना चालू करेगा 51,000 के नीचे, जब हमको सेलिंग देखने को मिल सकती है, जिसमें अगर हम बात करें तो आपका देखिए ऑलमोस्ट देखिए आपका इस जगह 51,900, फिर आपका 51,800, फिर आपको 50,700 और 50,600, ठीक है।
अब ये वाला जो चीज़ है इसको पहले दो बार समझ लेना, दो बार आप वीडियो को देखना कि मैं आपसे क्या कह रहा हूँ। अभी क्या है जी, आपका रजिस्टर है, बोलो हाँ, क्योंकि ये आप देखिए इसके नीचे है, ठीक है, इसके ऊपर ओपन हो जाएगा तो यही प्राइस आपका सपोर्ट हो जाएगा। फिर जब ये ऊपर से सेलिंग देगा और इस सपोर्ट को ब्रेक करना चालू कर देगा तो जब इसमें सेलिंग आ सकती है, वरना सेलिंग नहीं आएगा, ठीक है। पहली चीज़ भी मैंने आपको समझाया बाइंग साइड कैसे जाना है, दूसरी चीज़ भी मैंने आपको समझाया कॉल साइड कैसे जाना है, डेटा भी मैंने आपको समझाया है, ठीक है। व्यू क्या है हमारा, तो व्यू अगर आप देखो तो 80% अभी भी अप साइड है, ओनली 20% डाउन साइड है, ठीक है। ये मेरा व्यू है, तरीका मैंने आपको काम का बता दिया। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।